हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं एक प्रिंटर की ट्रबल श्यूटिंग्स और रिपेर के बारे में जैसे के आप देख रहें कि एप्सन के प्रिंटर में कोई भी मोडरलो एल 300 हच सी ओ, एल 360 हो, एल 120 हो उनमें ये लाइट आप देख रहे हैं, रेड वाली लाइट बार बार बिलिंकिंग कर रही है, ये बिलिंकिंग करेगी प्रिंट नहीं देगा, तो इसके बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस प्रोब्लम को हम कैसे सोल कर सकते हैं तो इसके लिए मैं पहले आपको सिस्टम पर बता देता हूँ कि जब आप प्रिंट देंगे तो कौन सा एरर सिस्टम पर आने वाला है जैसे आप कोई भी प्रिंट देंगे प्रिंटर के लिए तो आपके सामने ये वाला error show होगा जैसा कि ये dialogue box में आपको show हो रहा है ये वाला error आपको show होगा तो ये error mostly क्यों show करता है जैसा कि मैंने पहले वीडियो में आपको इसी में वीडियो में दिखाया है कि double line जो आपकी है वो blinking करती देंगी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ उससे पहले मैं बता दूँ आपको कि मेरा चैनल है रिंकुकमाई शर्मा के नेम से अभी तक अगर आपने subscribe नहीं किया तो आप subscribe कर लिजीगा इस तरह के काफी वीडियो आपको इहाँ पर मिल जाएंगे वीडियो सेक्षन में या प्लेलिस्ट में भी आप ये देख सकते हैं तो इसका solution मैं आपको बताता हूँ इसके लिए आपको करना क्या होगा Google Chrome ओपन करना होगा और Google Chrome ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर type करना होगा Google में search करना होगा printer का name डालना पड़ेगा उसके बाद में adjustment programs और उसके बाद में जो printer का model number है वो डाल दीजेगा जैसे आप डालोगे उसके बाद में ये वाला जो link है आपका इस पे click कर दीजेगा जैसे आप click करो click करने के बाद में इसमें एक download tool है आपका वो tool आप download कर लीजेगा मैंने वो tool अलड़ी download कर लिया है तो वो tool मैं open कर लेता हूँ जो download मैंने गार रखा है देखिए ये zip file है इसको आप unzip कर लीजेगा पहले तो मैंने आप unzip भी कर रखा है और ये process करने से पहले आप एक चीज़ का ध्यान रखना कि अगर आपके system में कोई antivires है तो आप उसे disable कर दीजेगा और इसको open किया मैंने open करने के बाद में सबसे पहले आपको क्या करना है select run me file जो run me file है इसको select करना है आपको और यहाँ पर right click करके run as administrator पे click करना है आपको फिर yes कर देना है आपको जो भी license की आ रहा है उसको okay कर दीजेगा okay करने के बाद में आपके सामने ये डैलोग box open हो जाएगा अब यहाँ से आप क्या करना है click on select button यहाँ से आपको जो select button है इसरट क्लिक करना है जैसे आप click करोगे क्लिक करने के बाद में यह dialogue box आपके सामने open हो जाएगा यहाँ पर select model number और port यह दो चीज आपको select करनी है तो आपके printer का जो भी model number है वो है कर लीजिगा और इसमें auto selection पर ही रहने दीजिगा इसमें कोई change आप कीजिये मत चाहो तो आप auto selection पर रहने दो इसको और इसे ok कर दीजिगा जैसे आप ok पर click करोगे ठीक है तो ok पर click करने के बाद में यहाँ पर दिखे जो option आएंगे आपके पास में इसमें आपको particular adjustment mode पर click करना है यहाँ पर click करने के बाद में दूबारा box open हो जाएगा इसमें आपको क्या करना है select waste ink pad counter आपको find करना है waste जैसे यह वाला आपका show हो रहा है आपके waste ink pad counter इस पर click करेंगे और click करने के बाद में इसको आप ok कर दीजिगा जैसे आप ok करोगे next आपके समने यह dialogue box open होगा यहाँ पर आपको क्या करना है main pad counter पर check लगाना है या click करना है इस पर click करने के बाद आप इसको एक बार check करना चाहें तो आप check पर click कर दीजिए और check कर सकते हैं जैसे कि आप देख रहे है wasting pad counter थोड़ा सा हो सकता है इसमें time लगे आपको बट इस condition में आपका printer on होना चाहिए और अगर आप check नहीं करना चाहें तो कोई issue नहीं है आप सीथा antilize पर click कर दीजिगा थोड़ा से यहां पर time ले रहा है जब तक कि process ना हो आप थोड़ा wait करें और जो चीजे मैंने वीडियो में बताई है पहले starting से उन सब का follow करें continuous follow करते जाएं चेक करने के बाद में आप इस option पर click कर दीजिगा जैसे आप click करेंगे तो यहां पर आपके आवास एक dialogue box आएगा इसमें ok पर click कर दीजिए ओके पर click करने के बाद में आपको यहां पर finish option नीचे नीचे तरफ शो हो रहा होगा finish button पर आप click कर दीजिएगा यहां से यहां कुछ time आपका लेगा यह इस process को complete होने के बाद में आप देखेंगे अपने system को एक बार restart करके जरूर देख लीजिएगा ठीक है और printer को भी एक बार दुबारा से own कीजिएगा दुबारा जैसे own करेंगे तो यह problem आपकी दूर हो जाएगे इस वीडियो में इत्ता ही अगर कोई भी problem आती है कोई भी issue अगर आता है आपको तो comment box में आप मुझे comment कीजिएगा मैं आपकी पूरी help करने कोसिस करूँगा thank you